तो रोकड़ प्रवाह की बहुत सारी विशेषताओं, इसके महत्व, इसके उद्देश्यों को जान लेने के बाद अब आइए देखते हैं कि रोकड़ प्रवाह विवरण जब हम बनाएँगे, CASH FLOW STATEMENT जब हम बनाएँगे तो इनमें कौन-कौन से शब्दों का प्रयोग किया जाएगा, उसके अर्थ क्या होंगे। सबसे पहले इनमें हम देखेंगे रोकड़ एवं रोकड़ समतुल्य। अगर हम रोकड़ की बात करें तो कैश, जिसे हम कहते हैं कैश इन हैंड, हस्तस्थ रोकड़, जो कैश हमारे पास हाथ में है। दूसरा कैश एट बैंक, यानी बैंक में हमारे पास जो रोकड़ जमा है वो हमारी रोकड़ है, कैश है। दूसरी जब हम बात करते हैं यहाँ पर हम रोकड़ समान यानी कि कैश इक्विवेलेंट, यानी इतनी लिक्विडिटी है, इतनी तरलता है कि तुरंत हम उसको कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं, जिसके आधार पर हम यहाँ पे कह सकते हैं कि अत्यधिक अल्पावधि के जो, अ, अ, निवेश होते हैं उनको हम तरल निवेश या लिक्विड इन्वेस्टमेंट के अंतर्गत हम यहाँ पे शामिल कर लेते हैं, जिसके अंतर्गत हम बहुत छोटे जो इन्वेस्टमेंट होते हैं, अ, तुरंत जिनको हम कैश में, अ, चेंज करवा सकते हैं। ट्रेजरी के जो बिल होते हैं, जैसे ही वो, अ, ट्रेजरी में गए और वो हमको मिल गए, ये मान लिया जाता है कि मिल चुके हैं। अ, इसी तरह से बहुत सारे व्यापारिक बिल होते हैं जो पास हो गए, निकल गए, यानी हम मान लेते हैं कि अब वो हमारे अकाउंट पे आ जाएँगे, यानी बहुत जल्दी जो हमको प्राप्त होने वाले हैं, तो उनको हम कैश इक्विवेलेंट पे डाल देते हैं। अ, हालाँकि जब हम इस चैप्टर के अंतर्गत कैश इक्विवेलेंट शब्द का यूज करेंगे तो कुछ ऐसे शब्द हमको सुनने को मिलेंगे बार-बार, अ, जिनको हमको कैश इक्विवेलेंट में इंक्लूड कर लेना होगा। तो इसके बारे में हम एक बार जान लें। जैसे कि हम यहाँ पे देखेंगे cash in hand, cash at bank, रोकड़ हाथ में, रोकड़ बैंक में, ये तो हम रोकड़ के अंतर्गत शामिल कर लेंगे। कैश इक्विवेलेंट में जब हम जाएँगे तो हमको देखने को मिलेगा यहाँ पर, अ, current investment, short term investment, बहुत कम अवधि के जो विनियोग होंगे वो हमको इसमें शामिल करने होंगे। चेक या बैंक ड्राफ्ट रिलेटेड, अ, जो मदे होंगे उनको हम कैश इक्विवेलेंट में शामिल कर लेंगे। दूसरा यहाँ पर हम देखेंगे गैर रोकड़ मदे, नॉन कैश आइटम। जब हम स्टेटमेंट बनाएँगे तो हम cash item and non cash item को अलग करेंगे। कैश आइटम के बारे में हमने जान लिया जो कैश है या फिर कैश इक्विवेलेंट है। नॉन कैश आइटम यानी कि गैर रोकड़ मदों की जब हम बात करेंगे तो हम यहाँ पे देखेंगे कि वो मदें जो डायरेक्ट रोकड़ के रूप में नहीं है लेकिन उनसे हमको रोकड़ प्राप्त होगी। जैसे कि यहाँ हमको देखने को मिलेगा लेनदार, क्रेडिटर, देनदार, डेटर्स, माल, गुड्स, संपत्तियाँ यानी कि एसेट्स। यहाँ हम देखेंगे कि ये, अ, जो इनसे रिलेटेड जो भी व्यवहार है, जो ट्रांजैक्शन है, उनको हम गैर रोकड़ मदों के अंतर्गत यानी नॉन कैश आइटम के अंदर हम इंक्लूड करेंगे।
और जब हम देखेंगे गैर रोकड़ व्यवहार, तो कौन-कौन से व्यवहार होंगे जो गैर रोकड़ व्यवहार होंगे, कैश से इनका रिलेशन नहीं रहेगा। हमको यहाँ देखने को मिलेगा डेप्रिसिएशन, मूल्यह्रास, या हम देखेंगे व्ययों का अपलेखन। कोई भी एक्सपेंसेस अगर वो राइट ऑफ हो गए हैं तो उनको हम नॉन कैश आइटम में इंक्लूड करेंगे, ये हमको ध्यान में रखना है। आ, दूसरी बात यहाँ पर हम देखेंगे बोनस अंशों का निर्गमन। अगर हम कोई बोनस शेयर इशू कर रहे हैं तो उसको हमको नॉन कैश आइटम में इंक्लूड करना है। डिबेंचर रिलेटेड कुछ, कुछ पॉइंट्स मिलेंगे हमको। अंशों या ऋण पत्रों का नए अंश या नए ऋण पत्रों में अगर परिवर्तन होता है तो उसको भी हम यहाँ पर नॉन कैश आइटम में इंक्लूड कर लेंगे। तो ये ऐसे शब्द हैं, ऐसी बातें हैं जिनको हम जब प्रैक्टिकली न्यूमेरिकल क्वेश्चन अपने जब बनाएँगे तो वहाँ पर हमको ये मदें सुनने को मिलेंगी और कैसा इसका हमको ट्रीटमेंट करना है, कहाँ पर कौन से मदों का उल्लेख करना है, ये हमको यहाँ पर समझना है। फिर हम देखेंगे कि जब हम कैश फ्लो इन्वेस्टमेंट बनाएँगे तो इस पूरे कैश फ्लो इन्वेस्टमेंट को हम दो आधार पर समझेंगे। इस टेबल के आधार पर हम बहुत अच्छे से समझेंगे कि क्या है कैश यानी रोकड़ और क्या है फ्लो यानी कि प्रवाह। इस कैश आइटम का फ्लो कैसा है, कहाँ से आ रही है, कहाँ पे जा रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो भागों में हम इसको बांट देते हैं। एक हम यहाँ पर मान लेते हैं रोकड़, जिसमें हम कैश एंड कैश इक्विवेलेंट को भी इंक्लूड कर लेते हैं, और दूसरा पार्ट हम समझेंगे प्रवाह, यानी कि इनका आ, किस तरह का प्रवाह है, किस तरह का फ्लो है, अंतर्वाह है, बाह्यवाह है, इनफ्लो है कि आउटफ्लो है, किस तरह से प्रवाह इनका हो रहा है। तो जब हम बात करेंगे कैश या कैश इक्विवेलेंट की, तो उसमें आ सकता है अल्पकालीन जमाएं, यानी शॉर्ट टर्म जो डिपॉजिट होते हैं जिनको हम बहुत जल्दी निकाल सकते हैं, एक तो हम उसको शामिल करेंगे। दूसरा हम इसमें शामिल करेंगे बिक्री योग्य प्रतिभूतियां, ऐसे सिक्योरिटीज जिनको हमने इन्वेस्टमेंट के लिए नहीं लिया है, विनियोग के लिए नहीं लिया है, बल्कि फिर से बेच देने के लिए लिया है। क्योंकि सिक्योरिटीज को हम परचेस करते हैं, कई बार हम इन्वेस्टमेंट की कंडीशन में करते हैं, इन्वेस्टमेंट के लिए करते हैं, और कई बार हम उसको अपने यूज़ के लिए, अपने वापस बेच देने के लिए, अपने प्रॉफिट के लिए करते हैं। तो बिक्री योग्य जो प्रतिभूतियां हैं, ऐसी सिक्योरिटीज हैं जिनको हम बोलते हैं मार्केटेबल सिक्योरिटीज, उनको हम कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में शामिल कर सकते हैं। तीसरा एक पॉइंट हमको यहाँ देखने को मिलेगा, नगद साख, कैश क्रेडिट जो हमारे पास है, उधार लिया हुआ ऋण जो कैश के रूप में हमारे पास आ गया है, उसको हम इसके अंतर्गत शामिल कर सकते हैं। भले वो उधार है लेकिन कैश के रूप में हमारे पास है, तो उसको हमको शामिल करना होगा यहाँ पे। एक पॉइंट हम यहाँ पे देखेंगे राजकोषीय चालान, जो ट्रेजरी जो बिल है, जैसे हमने अभी बात की ट्रेजरी बिल है, वो पास हो जाएँगे, कैश में कन्वर्ट हो जाएँगे, तो उसको भी हम यहाँ पे कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में शामिल कर लेंगे।
एक पॉइंट हम और देखेंगे यहाँ पर, वाणिज्यिक पत्र जो कॉमर्शियल पेपर होते हैं, किसी डेटर या क्रेडिटर पे लिखे गए होते हैं और निश्चित अवधि के बाद वो भुगतान योग्य होते हैं, यानी कि ये मान लिया जाता है कि लगभग उन पर भुगतान प्राप्त हो ही गया है तो उसको कैश इक्विवेलेंट में डाल दिया जाए। तो ये वो मदें होंगी जिनको हम जब हम न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाएँगे तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में शामिल करेंगे। लेकिन इनका प्रवाह क्या होगा, फ्लो क्या होगा, नॉन कैश आइटम के आधार पर हम उसको देखें तो यहाँ पर हम देखेंगे कि गैर रोकड़ मदों से जब रोकड़ प्राप्तियाँ होती हैं तो हम इनफ्लो यहाँ पर मान लेते हैं, यानी कि एक उदाहरण के तौर पर हम देखें कि receipt of cash from non cash item, जैसे कि अभी हमने देखा कि बहुत सारी मदें हैं, जैसे कि मूल्यह्रास है, ऋण पत्रों का नए ऋण पत्रों में परिवर्तन है, अंशों का नए अंशों में परिवर्तन है, या फिर बोनस अंशों का निर्गमन है। तो इस तरह से अगर किसी गैर रोकड़ मद से कहीं रोकड़ प्राप्त होती है तो उसको हम यहाँ पर कैश फ्लो में प्रदर्शित कर सकते हैं। और जैसे हमने यहाँ पर रिसिप्ट के लिए बात कही, बिल्कुल वही कंडीशन हम पेमेंट के लिए भी लागू करेंगे। इन्हीं गैर रोकड़ मदों पर अगर हम किसी तरह का कोई भुगतान करते हैं तो वहाँ पे हम इसको कैश फ्लो के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं, भले ही वो आउटफ्लो है, क्योंकि हम यहाँ पर बात कर रहे हैं भुगतान की। अब हम देखें कि ये जो रोकड़ प्रवाह हम बनाएँगे उसका वर्गीकरण कैसे होगा, जिसके बारे में हमने पहले भी अभी देखा कि लेखांकन प्रमाप ए एस सिक्स के अंतर्गत इसका जो प्रारूप बनाया गया है उसमें इस पूरे कैश फ्लो को तीन भागों में बांट दिया गया है। कौन-कौन से तीन भाग? एक, संचालन क्रियाओं से रोकड़ प्रवाह यानी cash flow from operating activities, दूसरा विनियोग क्रियाओं से रोकड़ प्रवाह यानी cash flow from investing activities, और तीसरा वित्तीय क्रियाओं से रोकड़ प्रवाह यानी cash flow from financing activities. तो इन तीन एक्टिविटीज, इन तीन क्रियाओं के आधार पर अलग-अलग पहले तो हम आ, CASH FLOW STATEMENT तैयार करेंगे। तो सबसे पहले आइए देखते हैं कि हमारा फर्स्ट जो टॉपिक है, संचालन क्रियाओं के आधार पर रोकड़ प्रवाह, cash flow from operating activities, ये क्या है। अब ये जैसे कि नाम से ही स्पष्ट हो गया है कि ये ऑपरेटिंग की बात कर रहा है, संचालन की बात कर रहा है। तो इसके अंतर्गत हम किन मदों के को शामिल करेंगे जो ऑपरेटिंग से रिलेटेड हैं। किसी भी व्यवसाय का, व्यापार का, फर्म का एक मुख्य उद्देश्य होता है कि व्यापारिक क्रियाओं को करना, चाहे वो प्रोडक्शन के रूप में हो, किसी सेवा के रूप में हो या अन्य किसी भी रूप में हो। ओवरऑल उसको कुछ ना कुछ काम करना है, कोई ना कोई प्रोडक्टिव एक्टिविटी करनी है, उससे लाभ प्राप्त करना है।
तो इस एक्टिविटी के लिए ऑपरेटिंग जितने भी एक्सपेंसेस हैं, जो भी ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस यहाँ पर किए गए हैं, जो भी आ, संचालन संबंधी लेन देन किए गए हैं, वो सब के सब इस ऑपरेटिंग एक्टिविटी के अंतर्गत शामिल कर लिए जाते हैं। एक बात हमको यहाँ पर ध्यान में रखना है कि ऐसे जो लेन देन होते हैं जो आकस्मिक होते हैं या गैर आवर्ती होते हैं, अचानक से कोई कोई लेन देन हो जाते हैं जिनको हम एक्सपेक्ट नहीं किए रहते, या जो हमारे trading and profit and loss या हम जो भी बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन कर रहे हैं उसमें कभी शो नहीं हुए हैं, इससे अगर कुछ प्रॉफिट या लॉस इनकम एंड एक्सपेंडिचर हो जाता है तो उसको हम ऑपरेटिंग में इंक्लूड नहीं करेंगे। उसके लिए हम सोचेंगे कि उसकी वैल्यू कितनी थी, अमाउंट कितनी थी, किस तरह का वो एक्सपेंस है और उसको कहाँ शामिल किया जाए। तो फिलहाल तो हमको ध्यान में रखना है कि आकस्मिक अगर कोई व्यय है तो ऑपरेटिंग में तो हमको उसको इंक्लूड नहीं करना है। दूसरी बात, एक और महत्वपूर्ण शब्द हमने देखा था कि जो गैर आवर्ती होते हैं यानी अनावर्ती, बार बार नहीं होते, कभी अचानक से हो जाते हैं किसी कारणवश। ऐसा अगर कोई प्रॉफिट एंड लॉस है तो भी उसको हमको ध्यान रखना है, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज के अंतर्गत हमको उसको शामिल नहीं करना है। तो इन बिंदुओं को हमको ध्यान में रखना है। कई बार ऐसा होता है कि आ, कुछ फिक्स एसेट्स हम सेल कर देते हैं, हमारा काम तो नहीं है कि हम फिक्स एसेट सेल करें, हम गुड सेल करेंगे, उस पर हमको जो आ, खर्च होगा, जो भी व्यय होगा या जो हमको आय होगी उसको हम ऑपरेटिंग में शामिल करेंगे क्योंकि वो हमारा काम है। लेकिन कई बार हम कोई फिक्स एसेट से सेल कर देते हैं, फर्म का कोई फर्नीचर बेच दिए, फर्म की कोई पुरानी मशीन बेच दिए, अब उससे जो लाभ या हानि हो रही है वो हमारी ऑपरेटिंग एक्टिविटी नहीं है। तो हमको ध्यान रखना है कि फिक्स एसेट्स के सेल पे अगर कोई प्रॉफिट एंड लॉस हमको होता है या कोई इनकम हमको होती है, उसको हमको ऑपरेटिंग एक्टिविटी में इंक्लूड नहीं करना है। तो फिर कौन-कौन सी मदें होंगी जिनको हमको ऑपरेटिंग एक्टिविटी में शामिल करना होगा, इसको भी हम दो भागों में बांटकर इसका अध्ययन करेंगे ताकि हम बहुत आसानी से इसको समझ सकें। इसका पहला भाग होगा गैर वित्तीय उद्यमों के लिए। किस किस तरह के बिजनेस होते हैं उस पर डिपेंड करता है कि एक ही व्यय किसी व्यापार के लिए फाइनेंसिंग रिलेटेड है या फिर ऑपरेटिंग रिलेटेड है या फिर इन्वेस्टिंग रिलेटेड है। तो यहाँ पर हम ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस जो होते हैं उनको फाइंड आउट करने के लिए या उनको सेलेक्ट करने के लिए जो व्यवसाय होते हैं, बिजनेस होते हैं, उनको हम दो भागों में बांट देते हैं।
गैर वित्तीय उद्यम जो है, जो नॉन फाइनेंसिंग जो बिजनेस होते हैं, उनके लिए हम अलग मदे यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और जो और जो फाइनेंशियल एक्टिविटीज करने वाले जो बिजनेस होते हैं उनको हम यहाँ पे अलग कर देंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें गैर वित्तीय उद्यमों की, यानी इसके अंतर्गत हम उन बिजनेस को, उन उद्योगों को शामिल करते हैं जो माल या सेवा के निर्माण और व्यापार से संबंधित होते हैं, गैर वित्तीय होते हैं, इनका फाइनेंस से कोई रिलेटेड नहीं होता, ये बिजनेस करते हैं, अपना माल बनाते हैं, प्रोडक्शन करते हैं, बेचते हैं, इस तरह के व्यापार करते हैं। तो ऐसे जो बिजनेस होते हैं इनमें कौन-कौन सी एक्टिविटीज होती हैं जिनको हम ऑपरेटिंग एक्टिविटी के अंतर्गत शामिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले इसमें आता है माल की बिक्री एवं सेवाओं के बदले प्राप्त मूल्य, क्योंकि उसका मुख्य कार्य यही है, माल बनाना है, बेचना है, और ये क्योंकि सामान्य व्यापार संचालन की क्रिया है, इसलिए यहाँ पर जो भी उसको आय होगी वो हम ऑपरेटिंग एक्टिविटी में इंक्लूड कर सकते हैं। दूसरा पॉइंट यहाँ देखने को मिलेगा रॉयल्टी, फीस, कमीशन या अन्य राजस्व से प्राप्ति। रॉयल्टी अगर वो पे कर रहा है, क्योंकि अगर वो भूमि लेगा या कोई खदान से रिलेटेड कोई बिजनेस है, खदान अगर किराए से लेगा तो जो भी लगान देगा, जो रॉयल्टी देगा या भवन का किराया देगा, क्योंकि वो ऑपरेटिंग रिलेटेड है, भवन, भूमि आ, या मकान जो भी है जिस पर वो कार्य कर रहा है, अगर वो होगी तभी तो काम जो है प्रोडक्शन का उसका हो पाएगा। तो क्योंकि ये सामान्य व्यापार संचालन से संबंधित है, इसलिए हम इसको ऑपरेटिंग एक्टिविटी में इंक्लूड करेंगे। तीसरा बिंदु हम देखेंगे यहाँ पर व्यापारिक प्राप्तियों से प्राप्त रोकड़। व्यापारिक प्राप्तियां जो है, हमने किसी को माल उधार बेचा है, भविष्य में उससे हमको रोकड़ प्राप्त हुई, लेनदार देनदार वाली बात यहाँ पर आ जाती है। आ, किसी भी प्रकार से व्यापारिक आय व्यय जो होते हैं, व्यापार से रिलेटेड जो वेतन, ब्याज, कमीशन, किराया, इस तरह के बिंदु से रिलेटेड जो एक्सपेंसेस या इनकम होती हैं, उन सबको हमको यहाँ पर ऑपरेटिंग एक्टिविटी में इंक्लूड कर लेना है। एक महत्वपूर्ण बात, वस्तु व सेवाओं के बदले नगद भुगतान। वस्तु बेची गई है, उसके बदले जो प्राप्त हुआ, सेवाएं, ऐसा जरूरी नहीं कि केवल प्रोडक्शन का काम हो तो ही उसको हम फर्म बोले। कोई फर्म ऐसे भी हो सकती है जो अपनी सेवाएं देती हैं। आप देखते हो कि बहुत सारी कंसल्टेंसी एजेंसियां होती हैं, चिकित्सा के एक, की अपनी पूरी चिकित्सकों की एक फर्म होती है जो बहुत सारे लीगल एडवाइज़र होते हैं, तो इस तरह अपनी वो सेवाएं देते हैं। सेवाओं के बदले में भी जो मूल्य मिलता है, क्योंकि उनकी का कार्य यही है सेवाएं प्रदान करना, इससे रिलेटेड भी जो एक्टिविटीज़ होती हैं, जो इनकम या एक्सपेंडिचर होते हैं, उनको भी हम ऑपरेटिंग एक्टिविटी में इंक्लूड कर सकते हैं।
फिर व्यापारिक देताओं देताओं के बदले जो नगद भुगतान प्राप्त होता है, हमने पहले भी देखा व्यापारिक देयताएँ क्या है, कुछ हमारे क्रेडिटर बन जाते हैं, कई बार हम उधार किसी को माल बेच देते हैं, भविष्य में फिर हम उनसे प्राप्त करते हैं। बिल्स ऑफ एक्सचेंज के बारे में हमने देखा कि विनिमय विपत्र होते हैं जिसमें एक विक्रेता जो होता है वो क्रेता को उधार माल बेचता है और नगद धनराशि एक निश्चित समय के पश्चात देने का वचन वो ले लेता है क्रेता से। तो ये भी एक प्रकार का जो बिल्स ऑफ एक्सचेंज है ये भी कहीं ना कहीं एक प्र, प्रमाण है व्यापारिक देयता का कि एक निश्चित समय के बाद इतनी धनराशि उसको प्राप्त होगी। तो कुल मिलाकर एक व्यापार को चलाने के लिए, एक सुचारू रूप से चलाने के लिए जो भी एक्टिविटीज़ होती हैं वो ऑपरेटिंग एक्टिविटी में इंक्लूड कर ली जाती हैं। दूसरा यहाँ पर हम देखते हैं वित्तीय उद्यमों के लिए, जिसे हमने पहले बात की कि बहुत सारी एक्टिविटीज़ जो होती हैं वो गैर वित्तीय उद्यमों के लिए ऑपरेटिंग है, लेकिन वित्तीय उद्यमों के लिए वही एक्टिविटीज़ कई बार इन्वेस्टिंग भी हो जाती हैं। तो कौन-कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ हैं जो वित्तीय उद्यमों के लिए यानी कि फाइनेंस रिलेटेड जो उद्यम है उनके लिए ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ कहलाएँगी। सबसे पहले तो हम ये जान लें कि ये होते क्या हैं। फाइनेंसिंग बिजनेस की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, वित्तीय उद्यमों की हम बात कर रहे हैं, ये क्या है? ये एक्चुअली वो उद्यम है जिसमें जो प्रतिभूतियां होती हैं, शेयर होते हैं, बॉन्ड्स जो होते हैं, उनसे इनमें वित्तीय आय प्राप्त की जाती है, उनको बेचकर या उनको इशू करके फिर उससे आय प्राप्त की जाती है। कोई माल या वस्तु या सेवा का क्रय विक्रय इसमें नहीं किया जाता है। तो इस तरह के जो उद्यम होते हैं ये वित्तीय उद्यम कहलाते हैं। जैसे बहुत सारे आप देखते होंगे बैंक है, बीमा कंपनियां हैं, म्यूचुअल फंड हैं और निवेश से रिलेटेड बहुत सारी कंपनियां हमको देखने को मिल जाती हैं। तो ये जो कंपनियां हैं ये वित्तीय उद्यमों के अंतर्गत आती हैं। अब इनके आय व्यय का नाम क्या होता है, किस तरह के इनके आय व्यय होते हैं, किनको ये फाइनेंसिंग मानते हैं, किसको ये ऑपरेटिंग मानते हैं, किसको ये इन्वेस्टिंग मानते हैं, ये भी एक अलग बात है। आइए देखते हैं। सबसे पहली बात, उन संस्थाओं के जो अगर हम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ की बात करें तो हमको यहाँ सबसे पहले देखने को मिलता है प्रतिभूतियों के विक्रय से प्राप्त राशि, क्योंकि ये माल और सेवा तो बेच नहीं रहे हैं, ये क्या बेच रहे हैं, शेयर, डिबेंचर या कोई सिक्योरिटीज। तो उन शेयर, डिबेंचर, सिक्योरिटीज को बेचने से इनको जो राशि प्राप्त होगी वो इनके लिए ऑपरेटिंग एक्टिविटी कहलाएगी। लेकिन यही राशि अगर गैर वित्तीय उद्यमों को प्राप्त होती तो वो ऑपरेटिंग ना हो के इन्वेस्टिंग हो जाती। हमको इसमें अंतर समझना होगा कि किस बिजनेस के लिए कौन सी एक्टिविटी ऑपरेटिंग है, कब वही एक्टिविटी फाइनेंसिंग हो जाती है और कब वही एक्टिविटी इन्वेस्टिंग हो जाती है।
तो यहाँ हम देखते हैं कि एक तो प्रतिभूतियों को बेचने से जो आय प्राप्त होती है वो इसमें ऑपरेटिंग हो जाएगी। दूसरी बात हम देखते हैं कि प्रतिभूतियों पर प्राप्त ब्याज, अब इसका तो काम ही वही है, सिक्योरिटीज को इनको बेचना है और उस पर ब्याज प्राप्त करना है, यानी इनका ऑपरेटिंग वर्क ही यही है। तो अगर इस सिक्योरिटीज पे जो उन्होंने सेल की है, अगर कोई इंटरेस्ट रिसीव ये करते हैं तो इसको वो इनकम फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी ही मानेंगे। तीसरा बिंदु इसमें ये शामिल कर लिया जाता है कि कर्मचारियों के वेतन और मजदूरी का भुगतान, भले वो माल बेचे या सेवा बेचे या सिक्योरिटी बेचे, बेचे, मैनेजमेंट स्टाफ की जरूरत तो उसको पड़ेगी, तो उस स्टाफ के लिए जो वो वेतन, मजदूरी या किसी प्रकार से भवन का किराया आदि का भुगतान अगर वो करता है तो ये सामान्य व्यापार संचालन से संबंधित ही माना जाएगा और इसको हम ऑपरेटिंग एक्टिविटी में ही शामिल करेंगे। तो इस बात का हमको ध्यान रखना है। फिर हमको देखना है कि ऋण पर चुकाया गया ब्याज, अगर किसी तरह का उसने लोन लिया है और उस पर वो ब्याज चुका रहा है तो इसको भी हम ऑपरेटिंग एक्टिविटी में शामिल कर लेंगे। साथ ही साथ रोकड़ भुगतान या आयकर की वापसी, इसके बारे में हमको एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि अगर किसी तरह का कोई कैश पेमेंट किया गया है या इनकम टैक्स रिफंड से रिलेटेड कोई जानकारी दी गई है तो हमको ये देखना होगा कि इन्हें वित्तीय एवं निवेश क्रियाओं के साथ विशेष रूप से पहचाना नहीं जा सकता है। कई बार ये जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो फाइनेंसिंग लगती है क्योंकि इनकम टैक्स रिलेटेड है, और दूसरा पॉइंट हमने यहाँ पे देखा कि कैश भुगतान से रिलेटेड है, तो यहाँ पर इनको हम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ में कई बार शामिल कर लेते हैं। और कई बार इन्हीं वित्तीय उद्यमों के लिए हम देखते हैं कि जो आयकर की वापसी होती है या फिर इस पे रोकड़ भुगतान होता है, उनको भी ऑपरेटिंग एक्टिविटी के अंतर्गत इंक्लूड कर लिया जाता है। आ, लेकिन अगर इन्हीं एक्सपेंसेस पे कोई वित्तीय या निवेश क्रियाओं के रूप में अगर इनको पहचान लिया जाता है, ये जो एक्सपेंसेस है इन्वेस्टिंग रिलेटेड है या फाइनेंस रिलेटेड है, तो फिर उनको हम ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस से अलग कर देते हैं। तो ये तो हमने बात की उन संस्थाओं की जो वित्तीय उद्यमों के अंतर्गत आती हैं। अब हम देखें कि निवेश क्रियाओं से रोकड़ प्रवाह क्या है। हमने ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ की बात की कि कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ को हम ऑपरेटिंग मानेंगे। अब हम देखते हैं कि कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ को हम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी मान लेंगे।
यहाँ जब हम इन्वेस्टमेंट की बात करेंगे तो हमको ये ध्यान में रखना है कि यहाँ पर दीर्घकालीन परिसंपत्ति और अन्य निवेश के अधिग्रहण और निपटान से संबंधित जितने भी लेन देन होते हैं, उन सभी लेन देनों को और उनके पुनः विक्रय का अगर उद्देश्य उनको फिर से अगर बेचने का उन जो भी निवेश होते हैं, अगर वो पुनः विक्रय के उद्देश्य से किए जाते हैं तो उनको यहाँ पर हमको निवेश गतिविधियों में शामिल कर लेना चाहिए। इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में हमको इंक्लूड कर लेना चाहिए। जिसमें हम अपने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर देखें कि हमको किस तरह के बिंदु यहाँ पर किस तरह के पॉइंट्स हमको देखने को मिलेंगे, जिनको हम अलग करेंगे अपने क्वेश्चन से और उनको हम डाल देंगे इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ में। तो यहाँ पे अब इन ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ के बाद अगर हम देखें कि फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ में हम किन किन मदों को शामिल करेंगे, यानी वित्तीय क्रियाओं के अंतर्गत कौन कौन सी मदें आएँगी तो यहाँ पे सबसे पहले तो हमको ये ध्यान में रखना है कि कौन सी क्रियाएँ, एक अर्थ के रूप में हम जाने कि क्या है ये क्रियाएँ। तो यहाँ हम देखते हैं कि ऐसी सभी क्रियाएँ जो वित्त से रिलेटेड होती हैं, पूंजी को प्राप्त करने से, संग्रहित करने से या किसी भी तरीके से पूंजी निर्माण से संबंधित होती हैं, उन सभी क्रियाओं को हम वित्तीय क्रियाओं में शामिल कर लेते हैं। और अगर हम बात करें कि क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ऐसे कौन-कौन से बिंदु होंगे, कौन-कौन से ऐसे टॉपिक होंगे जिनको हमको फाइनेंसिंग एक्टिविटी के अंतर्गत शामिल कर लेना है, तो इसमें हम देखेंगे सबसे पहले शेयर या अन्य समान साधन से नगद आय। शेयर या शेयर से मिलते जुलते जिनको हम कहते हैं ऋण या प्रतिभूतियों में अगर आ, से रिलेटेड कोई भी इनकम अगर होती है तो उसको हम फाइनेंसिंग एक्टिविटी यानी वित्तीय क्रियाओं के अंतर्गत शामिल कर लेंगे। दूसरा यहाँ हम देखेंगे ऋण पत्र, ऋण बॉन्ड और अल्पकालीन या दीर्घकालीन अगर किसी प्रकार का उधार है, उधार या नगद कोई लेन देन है इन बॉन्ड से रिलेटेड, तो उसको भी हम फाइनेंसिंग एक्टिविटी में इंक्लूड कर लेंगे। तीसरा हम यहाँ पे देखते हैं कि उधार ली गई राशि का नगद पुनर्भुगतान, जो हमने राशि उधार ली थी अगर हम उसको नगद में भुगतान करते हैं, ऋण को हम यहाँ पे फाइनेंस में इंक्लूड कर लेते हैं, लेकिन जब हम उसका भुगतान नगद में करते हैं तो उसको भी हम फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में ही शामिल करते हैं। कई बार ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी की तरह लगता है सामान्य रूप से ऋण लेना या देना, लेकिन क्योंकि ऋण की बात हम यहाँ पर कर रहे हैं, फाइनेंस की बात यहाँ पर कर रहे हैं, तो एक बड़ी मात्रा में या हम कह सकते हैं कि अनावर्तक प्रवृत्ति के जो ऋण होते हैं उनको हम इसमें इंक्लूड करते हैं। एक महत्वपूर्ण बात ये हम ये भी देखेंगे कि ऋण पत्र और पूर्वाधिकारी अंशों का अगर शोधन होता है किसी कंडीशन में, अगर जो डिबेंचर है हमारे पास या प्रेफरेंशियल शेयर है, अगर उनका रिडम्पशन हो जाता है, उनको भुगतान करना पड़ता है, उनका शोधन करना पड़ता है, तो वहाँ पर जो हम व्यय करेंगे, वहाँ पर जो खर्च होता है उसको भी हम फाइनेंसिंग एक्टिविटी में ही इंक्लूड कर लेंगे।
इन्हीं मदों में हम समता और पूर्वाधिकारी अंशों पर जिस लाभांश का भुगतान करते हैं, क्योंकि हम फाइनेंसिंग एक्टिविटी की बात कर रहे हैं, फाइनेंस रिलेटेड शेयर और सिक्योरिटीज बॉन्ड्स से रिलेटेड जो भी व्यवहार है वो सारे के सारे इसमें इंक्लूड हो जाते हैं। तो इन्हीं अंशों या ऋण पत्रों पर जब हम डिविडेंड पे करते हैं, लाभांश का भुगतान करते हैं, तो, तो उसको भी हम फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में ही इंक्लूड करेंगे। साथ ही साथ ऋण पत्र या ऋण पत्र पे ब्याज का जो भुगतान किया जाता है और इसके साथ साथ इस तरह की जो भी वित्तीय क्रियाएं की जाती है उन सभी क्रियाओं को रोकड़ प्रवाह बनाते समय हम फाइनेंसिंग एक्टिविटीज में इंक्लूड कर लेते हैं। इन्हीं वित्तीय और गैर वित्तीय जो मदें होती हैं, यानी finance and non finance related जो आइटम होते हैं, कैसे हम उसका वितरण करते हैं अलग-अलग कंडीशन में, इसको हम एक टेबल के माध्यम से समझते हैं। यहाँ पे हम देखते हैं कि इस टेबल में मदें दी गई हैं वित्तीय उद्यमों के लिए कि किस उद्यम के लिए क्या है, किस तरह के बिजनेस के लिए क्या है, कौन सी एक्टिविटी है। और तीसरे कॉलम में हम देखते हैं कि गैर वित्तीय उद्यम के लिए ये क्या कहलाएँगे, कौन सी एक्टिविटीज कहलाएँगी। तो अगर हम देखते हैं प्राप्त ब्याज, किसी भी चीज पर अगर ब्याज प्राप्त होता है सिक्योरिटीज बॉन्ड शेयर्स पे, तो इस प्राप्त ब्याज को हम अगर वो वित्तीय उद्यम है यानी कि फाइनेंस रिलेटेड अगर कोई बिजनेस है तो उसके लिए यही प्राप्त ब्याज संचालन क्रिया होगी यानी कि ऑपरेटिंग एक्टिविटी होगी। लेकिन यही प्राप्त ब्याज जो है अगर वो गैर वित्तीय उद्यम है तो यहाँ पर हमको देखना है कि वो वित्तीय क्रिया यानी कि फाइनेंसिंग एक्टिविटी कहलाएगी। दूसरा, अगर लाभांश किसी प्रकार का उत्पन्न होता है, डिविडेंड अगर रिसीव होता है, तो ऐसी कंडीशन में ये जो डिविडेंड है वो वित्तीय उद्यम के लिए यानी जो फाइनेंस जो बिजनेस है उसके लिए ये ऑपरेटिंग होगी, जबकि जो नॉन फाइनेंस उद्यम है, गैर वित्तीय उद्यम जो है उसके लिए अगर देखा जाए तो यही एक्सपेंस जो होगा वो विनियोग क्रिया यानी कि इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में वो चली जाएगी, क्योंकि उसका काम नहीं था इसको इस तरह से लाभांश प्राप्त करना, लेकिन उसको अर्न हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, यानी कि इन्वेस्टमेंट उसने किया अलग से, तो उसके लिए गैर वित्तीय उद्यम के लिए वो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में इंक्लूड हो जाएगी। वैसे ही हम यहाँ पर देखते हैं कि अगर फर्म को कोई ब्याज दिया गया है, फर्म के द्वारा कोई अगर ब्याज दिया गया है, तो गैर वित्तीय उद्यम अगर है, फाइनेंस रिलेटेड अगर वो नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में इस अमाउंट को वो ऑपरेटिंग में ही शामिल करेगा कि उस नॉर्मल जो उसका काम यही है वित्तीय उद्यम का, तो वो उसका काम ही यही है लेना देना, तो वो ऑपरेटिंग में शामिल कर लेगा। लेकिन जो गैर वित्तीय है, जो इस तरह का बिजनेस नहीं करता है ऋण लेने या देने का, वो ऐसी कंडीशन में इसको वित्तीय जो क्रियाएं हैं, फाइनेंस रिलेटेड जो मदे हैं, जो आइटम है, उसके अंतर्गत इसको शामिल करेगा।
एक उदाहरण हम और देखते हैं कि जो चुकाया गया लाभांश, शेयर डिबेंचर्स पे जो लाभांश जो चुकाया जाता है, वो अगर वित्तीय उद्यम है, फाइनेंस रिलेटेड अगर आ, कोई उद्यम है, कोई बिजनेस है, तो उसके लिए यही चुकाया गया लाभांश वित्तीय क्रिया होगी, क्योंकि उसका काम है, फाइनेंस रिलेटेड काम है, तो फाइनेंशियल एक्टिविटी ही होगी। लेकिन यही चुकाया गया ब्याज उस समय गैर वित्तीय संस्था के लिए और साथ ही साथ यही चुकाया गया ब्याज उस समय इस गैर वित्तीय संस्था के लिए भी वित्तीय क्रिया के अंतर्गत ही आएगा, क्योंकि यहाँ पर हम देखते हैं कि चुकाया गया लाभांश है, फाइनेंस रिलेटेड है, डिविडेंड हमको जो भी हमने फाइनेंस एक्टिविटी की है उस पर हमको प्राप्त हो रहा है। तो कई बार हम देखते हैं कि एक ही पॉइंट एक तरह के बिजनेस के लिए ऑपरेटिंग होता है तो दूसरी प्रकृति के बिजनेस के लिए वो फाइनेंसिंग होता है। तो कैसे इसमें हम मतभेद करें, इसको समझने के लिए हमको इनके सिद्धांतों को क्या ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं, क्या आ, इनकी प्रकृति है, किस स्वभाव के हैं, इन सब बातों को समझना बहुत ज़रूरी होता है। अब हम इन्हीं ऑपरेटिंग क्रियाओं की, संचालन क्रियाओं की बात करें तो जैसे कि हम पहले भी देख रहे थे कि लेखांकन मानक ए एस थ्री में जो बातें कही गई हैं, जो सिद्धांत कहे गए हैं, उसके अनुसार इन संचालन क्रियाओं को हम फिर से दो भागों में बांट के समझेंगे। एक तो हम देखेंगे रोकड़ प्रवाह, जिसे हम अंतर्वाह यानी इनफ्लो के रूप में देखेंगे। यहाँ पर हम गैर वित्तीय उद्यमों के लिए देखेंगे कि कब एक गैर वित्तीय उद्यम के लिए कैश फ्लो जो है वो इनफ्लो कहलाता है, ऑपरेटिंग एक्टिविटीज कौन-कौन सी वहां पर होती हैं। दूसरा पार्ट हम देखेंगे रोकड़ प्रवाह बहिर्वाह के लिए यानी आउटफ्लो, जहां पर पैसा जा रहा है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी से रिलेटेड हम इसको देखेंगे और साथ में हमको ये ध्यान रखना है कि ये जो है ये गैर वित्तीय उद्यम के लिए है जो फाइनेंस रिलेटेड एक्टिविटीज नहीं करते हैं। फर्स्ट जब हम बात करते हैं रोकड़ प्रवाह यानी कि इनफ्लो की, और साथ ही साथ ये हम बात कर रहे हैं गैर वित्तीय उद्यम के लिए जिनका काम फाइनेंस रिलेटेड नहीं है, जो नॉर्मल माल खरीदने या बेचने से रिलेटेड होते हैं। तो इसके लिए ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस होता है रोकड़ विक्रय, अगर वो नगद माल बेचते हैं तो उनके पास जो पैसा आता है वो ऑपरेटिंग, क्योंकि उनका काम ही है माल खरीदना बेचना। दूसरा इसमें आ जाता है देनदार एवं लेनदार से बिल प्राप्त। इनफ्लो की हम बात कर रहे हैं, प्राप्ति की ही हम बात करेंगे इस सेशन में। अगर हम इनफ्लो की बात कर रहे हैं, देनदारों से या किसी व्यापारिक बिल से जो भी पैसा इनके पास आता है उसको ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी में शामिल करेंगे। तीसरा, यहाँ पर कमीशन और उससे रिलेटेड दलाली कमीशन, ब्याज, बट्टा जो भी प्राप्त होगा, क्योंकि वो ऑपरेटिंग रिलेटेड है, एक सामान्य व्यापार संचालन से संबंधित है, तो उन सबको यहाँ हम ऑपरेटिंग एक्टिविटी में इंक्लूड करेंगे।
चौथा यहाँ पर हम देखेंगे रॉयल्टी, जिसको हम कह सकते हैं कि किराए के रूप में प्राप्ति या फिर भुगतान, और इसके साथ साथ आयकर की वापसी। इन सभी बिंदुओं को हम यहाँ पर, क्योंकि ये सामान्य व्यापार संचालन से संबंधित है, व्यापार संचालन के लिए रॉयल्टी कई बार देनी पड़ती है, किराया भूमि या भवन का देना पड़ता है। तो इस तरह से जो व्यापार संचालन से रिलेटेड जो भी एक्सपेंस है वो सबके सब ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में इंक्लूड हो जाएँगे। उसके बाद एक महत्वपूर्ण बात हम देखते हैं आयकर की वापसी, जिसे कि हमने पहले भी देखा, अगर फाइनेंस रिलेटेड कोई स्पेशल कुछ वहाँ पर टॉपिक नहीं दिया गया है तो उसको हम ऑपरेटिंग एक्टिविटी में ही शामिल कर लेते हैं। दूसरी बात, यही आ, सारे जब हम बात कर रहे हैं इनफ्लो की, तो यही इनफ्लो वित्तीय उद्यम के लिए, अभी तक हमने जो पॉइंट्स देखे ये थे गैर वित्तीय उद्यम के लिए। अब हम देखते हैं कि यही कैश इनफ्लो वित्तीय उद्यम में किस किस नाम से हो सकता है। तो वित्तीय उद्यम में यही इनफ्लो होता है ब्याज या लाभांश के रूप में। अगर कहीं पे किसी को ऋण दिया गया है, ऋण लिया गया है या ऋण पत्रों का क्रय किया गया है, उस पर कोई लाभांश या डिविडेंड बनता है, तो हमारा इस बिजनेस का जो कि वित्तीय है, तो हमारा ये बिजनेस जो कि यहाँ पर फाइनेंस रिलेटेड है, हम यहाँ पर मान रहे हैं कि वित्तीय उद्यम है, तो उसका काम ही वही है, ऋण देना, ब्याज प्राप्त करना, शेयर इशू करना, लाभांश उस पर कैलकुलेट करना, ब्याज उस पर कैलकुलेट करना, वित्तीय उद्यम है, काम ही वही है। तो ये जो क्रियाएं होंगी वो ऑपरेटिंग में चले जाएँगे। दूसरा हम यहाँ पे देखते हैं कि प्रतिभूतियों का विक्रय, प्रतिभूतियों पर प्राप्त ब्याज, किराया, कमीशन रिलेटेड जितनी भी चीजें हैं सिक्योरिटी से, वो सारी की सारी वित्तीय उद्यम के लिए ऑपरेटिंग एक्टिविटी होगी। हमको ध्यान में रखना है क्योंकि उसका काम ही वही है, प्रतिभूतियों को बेचना, अंशों को बेचना, उसका बिजनेस ही वही है, पर्पस ही वही है, इसलिए वो उसके लिए फाइनेंसिंग जो बिजनेस है उसके लिए ऑपरेटिंग एक्टिविटी में ही इंक्लूड माने जाएँगे। दूसरे पक्ष पर अगर हम बात करें, जब हम रोकड़ प्रवाह देख रहे हैं, कैश फ्लो देख रहे हैं, आउट आउटफ्लो यानी कि बहिर्वाह की अगर हम बात कर रहे हैं, किसके लिए हम यहाँ पर बात कर रहे हैं? यहाँ पे हम देख रहे हैं गैर वित्तीय उद्यम के लिए, जिसका काम फाइनेंस रिलेटेड नहीं है, जो माल या सेवाओं का क्रय विक्रय करेगा, ना कि ना कि फाइनेंस रिलेटेड कोई कार्य। उसके लिए आउटफ्लो क्या होगा? फर्स्ट, नगद क्रय। जब भी वो माल खरीदेगा, नगद माल खरीदेगा, पैसा जाएगा, आउटफ्लो मान लिया जाएगा, क्योंकि ये सामान्य व्यापार संचालन से संबंधित है, माल खरीदेगा, बेचेगा, यही उसका बिजनेस है। दूसरा हम देखते हैं लेनदार या देनदार के बिल, कोई बिल्स पेबल है या कोई बिल्स रिसीवेबल है, दोनों ही कंडीशन में हम देखते हैं कि सामान्य व्यापार संचालन से संबंधित होता है। एक व्यापारी जब क्रय विक्रय करता है तो इस तरह के बहुत से वो बिल लिखता है या दूसरे के द्वारा लिखे हुए बिल पर वो स्वीकृति देता है। तो ये सारे बिल जो होते हैं क्योंकि सामान्य व्यापार संचालन से संबंधित होते हैं, इसलिए हम इनको ऑपरेटिंग मान लेते हैं।
इसी तरह से हम देखते हैं कि संचालन व्ययों का भुगतान। अब इसमें हम किराया, ब्याज, कमीशन, बट्टा और ऐसे तमाम प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष व्यय को शामिल कर लेते हैं, जिनके बारे में हमने पहले भी काफ़ी कुछ पढ़ा है, जाना है कि ये ऐसे व्यय होते हैं जो किसी भी व्यापार में सामान्य रूप से किए जाने बहुत ज़रूरी होते हैं। यानी कि कोई भी व्यय हो, अगर वो बिज़नेस को ऑपरेट करने से, चलाने से संबंधित है तो वो उसकी प्रकृति को ध्यान में रखते हुए ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में इंक्लूड हो जाएँगे। और प्रकृति हमारे यहाँ पर क्या है कि गैर वित्तीय उद्यम है, फाइनेंस रिलेटेड बिज़नेस वो नहीं है। यहीं पर हम बात करें चाहे मजदूरी की या आयकर के भुगतान की, तो ये सारी चीजें इसमें इंक्लूड हो जाएँगी। दूसरा, अगर इसी के अंदर हम वित्तीय उद्यम की बात कर लें, हम देख रहे हैं आउटफ्लो, हमने अभी तक देखा गैर वित्तीय उद्यम, अब यहीं पर हम बात कर लें कि वित्तीय उद्यम के लिए कौन-कौन से आउटफ्लो होंगे, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ब्याज का भुगतान, क्योंकि उसका बिजनेस वित्तीय उद्यम है, फाइनेंस रिलेटेड बिजनेस है, उसका तो काम ही वही है, पैसा देना, ब्याज लेना, ब्याज की कैलकुलेशन करना, लाभांश, डिविडेंड से रिलेटेड जो भी आए हुए होंगे वो तो उसके ऑपरेटिंग एक्टिविटी है, तो फिर उसको हम यहाँ पर ऑपरेटिंग एक्टिविटी में शामिल कर लेंगे। किस बिजनेस के लिए? फाइनेंस बिजनेस के लिए। दूसरा एक पॉइंट हमको मिल सकता है प्रतिभूतियों का क्रय। सिक्योरिटीज को वो खरीदता है, उस पर लाभांश का भुगतान करता है, किसी भी प्रकार का वो व्यय करता है, तो क्योंकि उसका काम ही यही है, फाइनेंस बिजनेस है वो, तो नॉर्मली प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय जो है उसके लिए फिर वो ऑपरेटिंग माना जाएगा। आइए इससे संबंधित कुछ क्रियात्मक प्रश्नों को हल करें।